तृतीय वर्ष के सभी विद्यार्थियों का एक बार फिर राजकीय महाविद्यालय रायपुर के यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत। आज हम इस कक्षा में राव जोधा के जोधा के बारे में अध्ययन करेंगे कि राव जोधा जिन्होंने जोधपुर की स्थापना की थी, जोधपुर में मेहरानगढ़ की नींव रखी थी और बाद में मेहरानगढ़ दुर्ग के आसपास का जो क्षेत्र है वो जोधपुर नगर कहलाता है। तो राव जोधा द्वारा जो जोधपुर की स्थापना की गई उनके बारे में, इनकी उपलब्धियों के बारे में हम अध्ययन करेंगे और ये देखेंगे कि जोधा के नेतृत्व में जो जोधपुर राज्य या मारवाड़ राज्य है उनका किस तरह से उदय या उत्कर्ष होता है। राव जोधा राव जोधा का जन्म मार्च 1416 तदनुसार भादवा बदी अष्टमी संवत चौदह सौ बहत्तर में वहाँ के पिता राव रणमल मारवाड़ के शासक थे। वह राव रणमल मारवाड़ के शासक थे। इनसे पहले हमने देखा था पहले भी कि रणमल है वो, वो मारवाड़ से मेवाड़ चले जाते हैं क्योंकि उनकी जो बहन थी हंसाबाई, उनका विवाह उन्होंने मेवाड़ के शासक के साथ किया था। बाद में हम देखते हैं कि मेवाड़ के जो सरदार, कुछ सरदार थे जो नाराज़ हो जाते हैं रणमल से और वह रणमल को वो मार देते हैं। तो हम आगे देखते हैं इन्हें जोधपुर शहर की स्थापना की। भाई जोधा है, इन्होंने जोधपुर शहर की स्थापना की। इन्होंने ही जोधपुर का मेहरानगढ़ दुर्ग बनवाया। राव ब्रह्मभट्ट राव जोधा के ही वंशज, जोधा जोधा के ही वंशज थे। शासन अवधि चौदह सौ अड़तीस से लेकर चौदह सौ निवासी तक, चौदह सौ अड़तीस से लेकर चौदह सौ निवासी तक इन्होंने शासन किया। पिता का नाम या पूर्ववर्ती शासक थे राव रणमल थे। राव मेवाड़ का जो शासन कार्य है वो भी इनकी सहमति से चलता था। अतः मेवाड़ के कुछ सरदार इनसे अप्रसन्न थे और उन्होंने मेवाड़ नरेश महाराणा कुंभा और उनकी शोभा माता सौभाग्य देवी को राव रणमल के विरुद्ध बहका दिया। तो राव रणमल है ना भाई, मैंने बताया था ये मेवाड़ चले गए थे और मेवाड़ के जो एक तरह से प्रधानमंत्री या मेवाड़ के संरक्षक बन के रूप में रणमल कार्य कर रहे थे। इससे क्या हुआ, मेवाड़ के जो सरदार है वो नाराज़ हो गए और उन्होंने कुंभा और उनकी माता को सौभाग्य देवी को इनके विरुद्ध भड़काना शुरू कर दिया। विक्रम संवत चौदह सौ पचानवे में एक साजिश के तहत गहरी नींद में सोए राव रणमल को मार डाला गया। वह रावत चूड़ा चुंडा लाखावत सिसोदिया के नेतृत्व में मेवाड़ की सेना मंडोर पर आक्रमण कर मारवाड़ राज्य पर अधिकार जमा लिया। अपने पिता के निधन के साथ ही राव जोधा का पैतृक राज्य भी हाथ से निकल गया, लेकिन राव जोधा ने यह कभी नहीं भूला कि धरती वीरों की वधु होती है और युद्ध क्षत्रियों का व्यवसाय। वसुंधरा वीरारी वधु वीर तीको ही बींद।
रणखेती राजपूत री, रणखेती राजपूत की वरी न भूले, वीर न भूले बाल। तो राजपूतों की जो खेती है वो क्या है? युद्ध करना। जोधा का जन्म 1416 को हुआ। वीर साहसी और पराक्रमी राव जोधा ने मारवाड़ को पुनः विजित, विजय कर विजित किया। वीर साहसी और पराक्रमी राव जोधा ने मारवाड़ को पुनः विजय करने हेतु निरंतर संघर्ष जारी रखा और अंत में अपने भाइयों के सक्रिय सहयोग से मंडोर, कोशना, चौकड़ी पर विजय ध्वज लहराकर मारवाड़ पर पुनः राठौड़ राज्य की स्थापना कर दी विक्रम संवत 1510 में। अपने पैतृक राज्य को मेवाड़ से मुक्त कर लिया। इस विजय के बाद राव जोधा व उनके भाइयों ने सोजत, पाली, खेरवा, नाडोल, नारलोई आदि पर हमला कर जीत लिया। राव जोधा ने अपने भाइयों व पुत्रों के सहयोग से अपने राज्य को मंडोर, मेड़ता, फलोदी, पोखरण, भद्राजून, सोजत, पाली, सिवान, सांभर, अजमेर, नागौर, डीडवाना तक बढ़ाकर एक विशाल राठौड़ राज्य की स्थापना की। इसके वीर पुत्रों में दूतोजी ने मेड़ता को जीता, राव बीकाजी ने जांगुल देश, जिसे आजकल बीकानेर कहते हैं, जांगल देश को जीता और वह बीदाजी ने छापर विजय कर अलग अलग समानांतर राठौड़ राज्यों की स्थापना की। मंडोर को असुरक्षित समझकर ज्येष्ठ शुक्ल ग्यारस शनिवार विक्रम संवत 1515 में राव जोधा ने जोधपुर के किले मेहरानगढ़ की नींव डालकर जोधपुर नगर बसाया। राव जोधा ने अपने राज्य का शासन सुव्यवस्थित चलाने हेतु राज्य के अलग अलग भाग में अपने भाइयों और पुत्रों को बांट दिया और 1545 में राव जोधा का निधन हो गया। राव जोधा के बाद राव जोधा की रानी जसमादे ने जोधपुर में रानीसर झील बनाई। भाई जोधपुर की जो रानीसर झील है वो जोधा की पत्नी जसमादे ने बनवाई थी। मारवाड़ में राव जोधा के पश्चात राव सातल शासक हुए। राव सातल के बाद राव सूजा हुए, लेकिन दोनों शासकों के बाद 1545 में एक महत्वपूर्ण शासक हुए राव गांगा। तो राव गांगा के बाद में हम देखते हैं कि बाद में जो महत्वपूर्ण शासक होते हैं वो राव मालदेव होते हैं। तो आज के हमारी कक्षा यहीं संपन्न होती है। अगली कक्षा में हम राव मालदेव के बारे में अध्ययन करेंगे, जो मारवाड़ के सबसे योग्य शासकों में से एक थे।